बात करते हैं भोपाल की जहां एक पॉस्ट कोलोनी में लोग जगड गए हैं घर के सामने डौगी को पोटी करवाने से मना करने पर डौग मालिक उसके बेटे ने 68 साल के रिटार्ड बैंक मनेजर को डंडे से पीटा है उनके साथ अपना डौगी टहला रही लड़की ने भी कालिया दी है रिटार्ड बैंक मनेजर की बेटी और पत्ली ने आकर उन्हें बचाया था पुलिस ने आरोपियों पर केस दर्ज कर लिया है न्यूमिनोल रेसिडेंसी में रहने वाले ओम प्रकास गोयल ने बताया कि रविवार रासाड़े आठ बजे घर के बाहर वर टहल रहे थे एक लड़का पालतू डौग को घुमाने लाया था मेरे घर के सामने डौग को पोटी कराने लगा उसे ऐसा कराने से रोका तो बोला मैं तो यही कराऊंगा उसने फोन करके पीता को भी बुला लिया थोड़ी देर में उसका पीता आ गिया और बिना कुछ कहे गाली गलोस करने लगा मुझसे बोला तुझे यही चैपिट नीचे गार दूगा यह रोट तेरे बाप की नहीं है यही तेरे घर के सामने कुटे से गंदगी कराऊंगा और कहका डंडे से पीट और कमर में मारा है धक्का देखकर गिरा भी दिया, सोर सुनकर बेटी बिजया गोयल और पत्नी बीच बचाओ करने आये थे आरोपी उनको भी गालियां देकर जूमा जटकी करने लगा था रिटैर्ड बैंक मेनेजर ने बदा कि घटना का वीडियो बेटी बिजया गोयल ने बनाया एक लड़की जो मेरे घर के आगे वाले लाइन में रहती है, वह भी आरोपियों के साथ अपने डॉक को ले कर आई थी उसने मेरे उपर अपना डॉक छोड़ दिया था, वह लड़की भी मुझे बेटी और पत्नी को गालियां देने लगी थी जाते जाते बोली आज तो बच या आएंदा कहीं मिला तो जान से खत्म कर देंगे जानी मर्क गुवाने वालों ने जदर मचा रखा है, एक सज्जन को मैंने बना किया तो वह आ गए और हमारे उपर मार्क्वीट करी, इसके हमें बहुत छोट आई